Welcome back to my channel, enjoy watching CCC Creative Crafts and Cooking by Preya आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये वीडियो अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे चाहें को अज करना पताना न बूले आज का वीडियो को रही हदो और आपको के वीडियो अदिए खुल रह्याएगा अगर वीडियो को मसा द आजए लिक शेर शियर सब्सक्राब्स सब्सक्राइब करें like share, subscribe, comment प्रेश करना भी प्रेश होदा है, तो comments करने में केंजो सी मा परें, जल्दी ज़े अच्छे से comments करें, या फिर अब अपको अच्छा नहीं लगता है, तब ले आप comments करते हैं, आपके comments बहुत जाद वैलोबिल होते हैं, तो आपके comments क मिल इसाल करूँगी, और स्टार्ट करते हैं हमाराज का वीज़ लेट्स के स्टार्ट हुआ है उसमें पार्टिसिपेट करना ना भूलें पूरी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के साथ मिल जाएगी वहां से उसको जरूर चेक आउट तो फ्रेंग्स जो प्राइजिस आपको गीववे में मिलने वाले हैं इन सभी प्राइजिस के लिए मैंने शॉपिंग की है एमाजॉन से एमाजॉन ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल स्टार्ट हो चुकी है 29th of September से तो आपके पास मौका है बहुती सस्ते में ये सभी समान परचेस करने का मैंने जिस टाइम ही समान परचेस किया था उस टाइम इसके रेट्स थोड़े से हाई थे लेकिन इस टाइम सेल चल रही है तो आप इसको बहुती कम रेट में परचेस कर सकते हैं बहुती सुन्दर सुन्दर से गिफ्ट आइटम है आप इसको दिवाली में अपने फ्रेंड्स को रेलिटिव्स को गिफ्ट भी कर सकते हैं या फिर अपने घर में भी इसको मंगवा सकते हैं कुछ items जो मैंने चूस किये हैं अपने घर के लिए वो मैं आज आपके साथ share कर रही हूँ आपके पास और भी बहुत सारे options हैं Amazon पर आप वहाँ से check out कर सकते हैं ये है हमारा first item जो है electric अगरबत्ती दिया इसमें अगरबत्ती भी है और दिया भी है और ये आपको combo pack मिलता है आप देख सकते हैं ये electricity से जलता है मैंने यहाँ पर जो तार था उसको plug-in कर दिया है और ये एक बहुती मतलब original सा look दे रहा है दिया भी है और अगरबत्ती भी देखने में काफ़ी beautiful लगता है और आप अपने मंदिर में इसको decorate कर सकते हैं रात में जब आप lux होते हैं तो light वगएर उप कर देते हैं मंदिर में आप इसको लगा कर पुरी रात जला सकते हैं देखने में काफ़ी सुन्दर लगेगा सेकंड मैंने जो परचेस किया है ये है अखंड दिया ग्रास क्रिस्टल ओइल लैम टी लाइट होल्डर लाल्टेन ओवर शेप ये आपको मिलता है कॉमबो में मेंस आपको इसमें दिया मिलता है साथ में एक ये beautiful सी क्रिस्टल ओइल लाल्टेन मिलती है जब आप इसमें दिया को जलाएंगे तो इसका जो लुक आता है न दिवाली के टाइम पर हम सभी लोग चाहते हैं कि हमारे घर में बहुती सुन्दर सा लुक आए तो आप इस दिया को एक बार जरूर ट्राइ करें मैं अभी आपको दिखाती हूँ इसका एक्च्वल लुक आता कैसे है जब आप इसमें दिया बत्ती करते हैं तो आप इसका रिफ्लेक्शन देख सकते हैं मीन साब के पूरे मंदिर में इसका रिफ्लेक्शन आएगा देखने में बहुत ही खुबसूरत लगता है जहां पर यह रखा हुआ है उसके बैक्ड़ॉंड में भी इसका रिफ्लेक्शन बहुत ही खुबसूरत आता है और यह कुछ इस तरीके से तीन का पैक निकलता है तो आप इसको चेक आउट कर सकते हैं जो भी प्रोडक्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आज से सेल स्टार्ट है तो आज ही इसको चेक आउट जरूर करें नेक्स्ट मैं ने परचेस किये हैं यह मौंग्स यह है मिनियेचर बुद्धा मौंग्स फिगर्स यह फोर का पैक आता है मिनी बुद्धा आइडल स्टेच्यू है जिसको आप अपने कार के डेशबोट पर भी रख सकते हैं या फिर आप अपने टेबल टॉप पर भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं देखने में बहुती ब्यूटिफुल लगते हैं बहुती एलिगेंट की लुग देता है अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि आप इसको किस-किस तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं इसको भी आप एक बार जरूर चेक आउट करें घर में लगाने के बाद बहुती ब्यूटिफुल लगते हैं अगर आप इसको ग्लास टेबल पर रखते हैं तो इसका रिफ्लेक्शन आप दिख सकते हैं कितना प्यारा आता है साथ इसको आप कार के डेशबोर पर भी लगा सकते हैं देखने में काफी अमेजिंग लगता है और जैसे कि मान्यता है कि हाँ इनको रखना शुब होता है तो एक बार आप इसको चेक आउट कर सकते हैं इस रियली वेरी ब्यूचिफुल तो ये था मेरा थर्ड आइटम अब फोट आइटम मैं आपको दिखा रही हूँ ये मैंने पर्चेस किये हैं मल्टी कलर्ड डेकोरेशन बैटरी ओपरेटेड लेडी टी लाइट कैंडल दिवाली के टाइम पर होता क्या है जब हम लोग दिया जलाते हैं तो कई बार हवा चलती है तो वो दिया बुझ भी जाता है जिसकी वज़े से हमें उसे बार-बार जलाना पड़ता है तो उस टाइम पर आप चूज कर सकते हैं ये डेकोरेशन बैटरी ओपरेटेड लेडी टी लाइट कैंडल जस्ट लोक अट दिस इसके नीचे एक स्विच लगा होता है आप जब उसको अन करेंगे तो ये कुछ इस टाइब से ब्लेंक करते हैं और इसमें मल्टी कलर आते हैं देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं अभी मैं आपको लाइट आफ करके दिखाऊंगी तब आप इसका पूरा अमेजिंग लुक देख पाएंगे 12 पीसिस का सेट आता है आप अपने घर में कोई डेकॉरेटिव आइटम लगा रहे हैं उसके साथ आप इसको पेर अप कर सकते हैं या फिर आप अपने घर की डेकॉरेशन में इन दियों को एट कीजिए बहुती ब्यूटिफूल लगते हैं और अक्सर शादी की टाइम पर भी ये बहुती काम में आते हैं मेरे पास येलो कलर के ये टी लाइट कैंडल्स हैं जिसको मैंने अपने भाई की शादी में यूस किया था बहुती ज़ादा यूसफूल रही तो इसके लिए तो मैं आपको स्पेशली रिकमेंट करूँगी कि या तो आप ये मल्टी कलर वाले ले लीजे नहीं तो एक जो सिंपल येलो लाइट में आता है जो प्रॉपर दिया लुक देता है आप उसको भी परचेस कर सकते हैं बहुती ब्यूचिफूल लगेगा और ये स्पेशल रिकमेंटेशन है क्योंकि ये बहुती यूसफूल होते हैं और आप जब एक बार इसको अपने घर में लगाते हैं लोग ही बदल जाता है जस्ट लोग इट इसकी कितने ब्यूचिफूल लग रहे हैं तो ये था मेरा फोर्थ प्रड़क्ट जो मैंने दिवाली के लिए परचेस किया है और आपको सारे चीज़े मिल जाएंगी और बहुती सुन्दर हैं बहुती खुबसूरत हैं एक बार इनको इस दिवाली परचेस करके अपने घर की खुबसूरती ज़रूर बढ़ाएं और प्लीज डोंट थिंग कि ये कोई स्पॉंसर्ड वीडियो है ये के वल इस ताइम सेल चल रही है ये कि आप भी इस सेल का पैदा उठा सकते हैं और इतने ब्यूटिफुल आइटम्स परचेस कर सकते हैं नेक्स्ट लास्ट बट नॉट दर लीस्ट ये है टी लाइट कैंडल्स ये हैं वैक्स वाली मेंस अब हमने ये बैटरी ओपरेटेड टी लाइट्स तो परचेस कर ही ली हैं लेकिन जब तक हम ये असली के दिये ना जलाएं तब तक तो दिवाली पर रौनक ही नहीं आती है ना तो इसी लिए मैंने परचेस किया है ये वैक्स टी लाइट कैंडल्स सेट ये है 50 कैंडल्स का सेट इसमें कुछ इस टाइब से ये मल्टी कलर्ड कैंडल्स आती है आप दिवाली पर इन कैंडल्स को इजिली ओपरेट कर सकते हैं इसके नीचे एक स्टील का स्टील और अल्यूमिनियम आई डून्ट नो कि उसका एक फोल्डर लगा रहता है जिसकी वज़े से जब आप इसको जलाएंगे तो इसका मों नीचे जमीन पर नहीं गिरेगा आप तहीं पर भी रख कर इसको जला सकते हैं देखने में बहुत ब्यूटिफुल लगते हैं एजिली ऑपरेटेड होते हैं ना हाथ जलेगा ना कुछ होगा और बहुत ही खूपसूरत लगेंगे तो ये था मेरा दिवाली का एमाज़न हॉल जितने ये आईटम्स में आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये ही सब आईटम्स मैंने अपने गीववे में भी रखे हैं तो आप उस गीववे कॉंटेस्ट के लिए इस टाइब के और भी वीडियो अगर आप दिखना चाहते हैं तो प्लीज मेरे को कॉमेंट सेक्शन में सज़ेस्ट जरूर करें मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में अंडिल रें टाटा बाबाई एंड लव यू आल डोंट फोगेट तो लाइकन सब्सक्राइब